रंगों की इस दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम इस खूबसूरत महिला को बनाने की कोशिश करते हैं। मैंने स्केच तैयार कर रखा है और एज you know ये watercolour है तो सबसे पहला बेस हमने वाटर डाला। उसके बाद लाइट कलर और लाइट बिल्कुल पिंक है, रॉ पिंक है, इसमें मैंने और कोई भी कलर मिक्स नहीं किया है। उसका बिल्कुल लाइट मैं उसको सबसे पहले प्लेस कर रही हूँ। फिर धीरे धीरे जो बाकी का पार्ट है, जैसे ये ब्लाउज़ का है, ब्लू है, ये रिंग्स हैं, इन सबको मैं जो कलर जहाँ दिखता है मैं उसी को यूज़ कर रही हूँ। प्राइमरी बिल्कुल लाइट। बाल भी हमें दूर से देखें तो उसमें एक ब्लू या ब्राउन ऐसा दिखाई देता है, तो हम पहला जो लेयर है हम ब्लू ही ले रहे हैं, ताकि जब हमें शेड्स डालने हो तो ये हमारा जो एक शाइनिंग पार्ट होता है, जो चमकता है, वो काफ़ी लाइट दिखता है, तो इसके लिए ये सुविधा होती है। चेहरे का पहला लेयर ड्राई होने के बाद मैं दूसरा, जहाँ पर शेड्स हैं चेहरे पे, जैसे चेहरे पे जब लाइट आती है तो कुछ पार्ट काफ़ी शाइनिंग वाइटिश दिखता है और बाकी धीरे धीरे वो थोड़े से डार्क से दिखते हैं। तो मैं बिल्कुल सेम कलर को यूज़ कर रही हूँ, थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा पहले से ज़्यादा कलरफुल कलरफुल है ये, और ये भी बिल्कुल पिंक ही है। तो सिर्फ इतना ही कलर यूज़ करने पर हमें लग रहा है कि यहाँ पर लाइट है और यहाँ पर शेड्स हैं, जैसे चिक्स का एरिया, नोज़ का एरिया। मैंने इसमें थोड़ा सा ब्राउन ऐड किया रेड में, ब्राउन मीन्स ये आपका ऑकरे है। फिर उसके बाद से मैंने थर्ड लेयर, जहाँ पर जैसे कुछ भी कोई भी जब चीज़ होती है, पहले लाइट होती है, लाइट से थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा वो क्रमशः डार्कनेस की तरफ या डार्क है तो लाइट की तरफ जाती है। इसलिए ये हमारा जो तीन कलर हुआ इस चीज़ के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव रहता है। हम डायरेक्ट ऐसा नहीं कर सकते, कर, कर भी सकते हैं तो मे बी उसके लिए बहुत ज़्यादा मैच्योर्ड हैंड की ज़रूरत है। तो ये हमारा तीसरा लेयर हुआ, जिसमें हम थोड़ी गहराई हम देख सकते हैं। एक चेहरे का जो सबसे लाइट है वहाँ पर काफ़ी शाइनिंग है और धीरे-धीरे वो डार्कर साइड में चला गया है।
लिप्स को भी जिस कलर का लिप्स है उसको हम ये भी काफ़ी लाइट से ही कर रहे हैं और जो शाइनिंग एरिया है, जैसे लिप्स का उठा हुआ पार्ट जो होता है, वो दूर से ही चमकता है। तो उसके जगह पर हम कोई कलर नहीं डाल रहे हैं, उसको हम बिल्कुल छोड़ दिए। आइज़ भी हमारी ब्लैक नहीं होती हैं। आइज़ को या किसी भी चीज़ को सबसे पहले हमें ब्लैक करना ही नहीं चाहिए। इसके लिए मैंने ब्लू एंड रेड को मिलाकर लाइट कलर बनाया। उसको मैंने आईब्रोज़ एंड आइज़ के लिए यूज़ किया है। सेम कलर मैं हेयर्स के लिए भी यूज़ कर रही हूँ। हमें हल्के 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 कलर से जब हम अपना शुरू करते हैं, तब हम, हमारा पूरा कंट्रोल रहता है। अगर हम अब शुरू में ही अगर डार्क कर दें, अगर वहाँ पर कोई मिस्टेक होता है तो फिर उसको संभालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए बेहतर है हम धीरे धीरे स्टेप स्टेप वाइज चलें। बालों को भी मैंने लाइट, उससे थोड़ा सा डार्क और उससे थोड़ा सा डार्क के तरफ़ जाते हुए इनको ये लुक दिया है। कपड़े का भी एरिया मैं पहले लाइट दी थी, उसके बाद से थोड़ा सा डार्क उसको किया। इयरिंग्स के लिए जहाँ पर झुमकियों का जो बिड्स हैं, अगर ये रेड हैं तो उनको मैंने रेड की जगह पर बस वो कलर प्लेस कर दिया है। इसमें कुछ भी अभी डिटेल्स नहीं दिख सकते हैं। जब ये ड्राई हो जाएँगे तो उसके बाद जो कलर है उससे हम डार्क कलर जब यूज़ करेंगे तब वो चीज़ अच्छे से क्लियर शो होगी। तो उसमें जो एक उभार सा है, जैसे मैंने अभी ब्लू के ऊपर पहले मैंने ब्लू किया था, वो बिल्कुल फ्लैट सा दिख रहा था। अब मैंने किनारे किनारे उसको थोड़ा डार्क ब्लू से उसको राउंड कर दिया तो ये दिख रहा है कि हाँ ये लाइक बॉल मतलब एक उभरा हुआ सा पार्ट है। अब बालों के लिए मैंने ब्लू रेड में थोड़ा सा मैंने ब्लैक यूज़ किया। आइज़ का भी जो आई बॉल्स होते हैं थोड़े डार्क होते हैं और जो काजल होता है ऊपर के जो हमारे आई लैशेज़ होते हैं वो ब्लैक होते हैं, तो उसके लिए मैं ये ब्लू रेड एंड ब्लैक का कंबाइंड जो कलर बनाया है मैं उसका यूज़ कर रही हूँ।
बालों में भी मैंने नीचे अभी जो ब्लैक यूज़ किया, इससे एक डेप्थ सा शो हो रहा है। तो हमारी कोशिश हमेशा होनी चाहिए कि हम लाइट लाइट से ही शुरुआत करें और धीरे धीरे हम उसे डार्क साइड में लेते चलें। किसी भी painting को बनाने के लिए सबसे पहली जो हमारी ज़रूरत है कि हमारा स्केच बहुत ही सही बनना चाहिए। स्केच का परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। स्केच पर हम जितना टाइम दें उतना ही अच्छा है। स्केच सही होगा तो हमारी painting ऑटोमेटिक ही अच्छी होगी। थोड़े कलर्स शेड्स ऊपर नीचे हों तो कोई बात नहीं, वो हमारे प्रैक्टिस से ठीक हो जाएगा, लेकिन हमारा स्केच परफेक्ट होना बहुत ही ज़रूरी है। और painting की बात जब भी आती है, हम सोचते हैं चलो हम अपने बच्चों को सिखाएँ, या अगर हम खुद स्टूडेंट हैं या ज़्यादातर बच्चे, बच्ची मतलब जो न्यू जनरेशन है वही वही लोग इस पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, या जो आर्टिस्ट हैं उनका तो ये, उनका तो प्रोफेशन लाइफ सब कुछ यही है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारी महिलाएँ, बहुत सारे बुज़ुर्ग घर में होते हैं और वो कुछ करना चाहते हैं, खुद को खुश भी करना चाहते हैं। अगर कभी कोई painting दिखाई दिखाई देती है तो बोलते हैं, अरे हाँ मैं भी किया करता था या किया करती थी, हाँ मुझे तो इसका कुछ कुछ पता है लेकिन इतना नहीं। तो मेरा सजेशन यही है, खुश, खुद को खुश करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका इंटरेस्ट है तो आज से ही शुरू हो जाइए। painting बहुत ही सेटिस्फाइंग तरीका है और इसको बनाने के बाद एक आत्मिक खुशी का आभास होता है। तो अगर हम इधर उधर टाइम वेस्ट करते हैं या फ्रस्ट्रेट रहते हैं तो आज ही कलर उठाइए, पेंसिल उठाइए, ब्रश उठाइए, जो भी अवेलेबल है, और जो अधूरे जो सपने रह गए थे उनको पूरा करने की कोशिश कीजिए। सीखने की उम्र होती नहीं है और हम जब चाहें तभी से हम ये शुरुआत कर सकते हैं। तो धीरे धीरे मैं कलर्स जहाँ पर जैसा होना चाहिए मैं उसको प्लेस करती गई। बालों को मैंने पूरा थोड़ा ब्लूइश रूप दिया है, थोड़ा सा ज़्यादा अट्रैक्टिव लगने के लिए। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है, जब हम painting बनाते हैं, लेकर तो बैठ जाते हैं कि हाँ हमें बनाना है, लेकिन वो बनाने के बाद कैसा होगा इस ये भी हमारे लिए क्लियर होना चाहिए। तो अब हमारी painting तैयार हो गई है। Thank you so much.